इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल Legalization Sir में। सो फ्रेंड, आज के सेशन में हम बात करने वाले हैं दंड प्रक्रिया संहिता उन्नीस सौ तिहत्तर के बारे में, ठीक है, जहां पे CrPC के objective या MCQ क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। और इससे पहले हमने आठ पार्ट कवर कर लिए हैं, ठीक है ना। यदि आपने नहीं देखे मेरे चैनल पर जाके देख सकते हैं। और साथ ही साथ आप सीपीसी के लेक्चर भी कवर कर सकते हैं, प्रॉपर्टी एक्ट और एविडेंस एक्ट के लेक्चर भी कवर कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। तो सबसे पहले बात करें, यहाँ पे हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो क्या कहता है कि दंड प्रक्रिया संहिता में संक्षिप्त विचारण की प्रक्रिया किन धाराओं में दी गई है? दो सौ इक्यावन से दो सौ उनसठ, धारा दो सौ अड़तीस से दो सौ पचास, दो सौ साठ से दो सौ पैंसठ या धारा दो सौ छियासठ से दो सौ इकहत्तर। तो यहाँ पे इसका सही आंसर क्या होगा? सी नंबर, that mean धारा दो सौ साठ से लेकर दो सौ पैंसठ तक में संक्षिप्त विचारण से संबंधित प्रावधान किया गया है। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन है हमारा, इस अधिनियम के अंतर्गत न्यायिक मजिस्ट्रेट प्रथम श्रेणी को संक्षिप्त विचारण के लिए कौन सी शक्तियां प्रदान की गई हैं? कौन शक्तियां प्रदान करता है? सेशन न्यायालय, उच्च न्यायालय, राज्य सरकार या मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट। तो यहाँ पे इसका सही आंसर क्या होगा? बी नंबर, that means जो हाई कोर्ट है वह शक्तियाँ प्रदान करता है। उसके बाद थर्ड क्वेश्चन है, इस अधिनियम की धारा दो सौ साठ में उल्लिखित अपराधों का संक्षिप्त विचारण निम्न न्यायालयों में से कौन कर सकता है? महानगर मजिस्ट्रेट, मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट या प्रथम श्रेणी के कोई मजिस्ट्रेट जिसे उच्च न्यायालय ने प्राधिकृत किया हो, या डी उपरोक्त सभी के द्वारा। यहाँ पे इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर है डी नंबर। उसके बाद फोर्थ क्वेश्चन है हमारा, समरी ट्रायल में अधिनिर्णित कारावास की अधिकतम अवधि कितनी हो सकती है? ठीक है ना, जो समरी ट्रायल की जाती है उसमें जो कारावास है उसकी अधिकतम अवधि कितनी हो सकती है? तीन माह तक, छः माह, एक वर्ष या तीन वर्ष तक। तो यहाँ पे इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर है आपका ए नंबर, that means तीन माह से अधिक कारावास इसमें नहीं दिया जा सकता संक्षिप्त विचारण में। उसके बाद फिफ्थ क्वेश्चन है हमारा, दंड प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत सौदा अभिभाग से संबंधित प्रावधान किस अध्याय में किया गया है? अध्याय अठारह, अध्याय उन्नीस, अध्याय इक्कीस का या अध्याय बाईस। उस तो यहाँ पे इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर है सी नंबर, that means अध्याय इक्कीस का में। उसके बाद सिक्स क्वेश्चन है हमारा, इस अधिनियम की धारा दो सौ पैंसठ का कितने दंड की अवधि पर लागू होती है?
सात वर्ष, सात वर्ष से अधिक, दस वर्ष या आजीवन कारावास। यहाँ पे इसका सही आंसर क्या होगा? ए नंबर, that means सात वर्ष। उसके बाद सेवंथ क्वेश्चन है हमारा, अभिभावक सौदेबाजी, ठीक है ना, जो प्ली बार्गेनिंग से संबंधित प्रावधान है वह निम्न में से किस पर लागू होते हैं? भारत की सामाजिक आर्थिक स्थितियों पर प्रभाव डालने वाले अपराधों पर, स्त्रियों के विरुद्ध अपराध पर, चौदह वर्ष से कम आयु के बालकों के विरुद्ध अपराधों पर, या उपरोक्त में से किसी पर नहीं। यहाँ पे इसका सही आंसर क्या होगा? यहाँ पे इसका सही आंसर है डी नंबर, ठीक है ना। ये तीनों क्या है? एक्सेप्शंस हैं प्ली बार्गेनिंग के। उसके बाद एट्थ क्वेश्चन है, अभिभावक सौदेबाजी के प्रावधान प्रयोज्य हैं केवल किशोर अपराधियों पर, अपीली प्रक्रम पर, सात वर्ष से अधिक दंड से दंडनीय अपराध में, या धारा 204 के अधीन आदेश का जारी होने के बाद। तो यहाँ पर इसका सही आंसर क्या होगा? डी नंबर, that mean यदि धारा 204 के अधीन आदेश का जारी हो गई है उसके बाद की क्रम यहाँ पे अभिभावक सौदेबाजी की जा सकती है। उसके बाद नाइन्थ क्वेश्चन है, कारागार में परिरुद्ध व्यक्तियों की हाजिरी से संबंधित प्रावधान किस धारा में बताया गया है? धारा 260 से 265, धारा 266 से 271, या धारा 272 से 299, या धारा 300 से 372। तो यहाँ पे इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर है बी नंबर, that means धारा दो सौ छियासठ से लेकर 271 तक में कारागार में परिरुद्ध व्यक्तियों की हाजिरी संबंधी प्रावधान यहाँ पर किया गया है। उसके बाद टेंथ क्वेश्चन है हमारा, मजिस्ट्रेट अधिनियम की किस धारा के तहत कारागार में किसी बंदी की साक्षी के रूप में परीक्षा हेतु कमीशन जारी किया कर सकता है? ठीक है ना, तो कोई ऐसा व्यक्ति जो कारागार में बंद है तो उसकी परीक्षा के लिए कमीशन कब जारी किया जा सकता है, किस धारा के अधीन मजिस्ट्रेट द्वारा जारी किया जा सकता है? धारा दो सौ उनहत्तर, दो सौ सत्तर, दो सौ इकहत्तर या धारा दो सौ बहत्तर। यहाँ पे इसका सही आंसर क्या होगा? यहाँ पे आपको जो सही आंसर है वो सी होगा, ठीक है ना, जो धारा दो सौ इकहत्तर है। उसके बाद इलेवेंथ क्वेश्चन है हमारा, इस अधिनियम की किस धारा के अधीन साक्षी के भाव भंगिमा के अवलिखित करने का उपबंध किया गया है? ठीक है ना, जो जब साक्षी की परीक्षा की जाती है तो उसके भाव भंगिमा को, ठीक है ना, उसके हाव भाव क्या है वो भी रिकॉर्ड कर लिए जाते हैं मजिस्ट्रेट के द्वारा। तो वे यह किस धारा में बताया गया है? धारा दो सौ अस्सी, धारा दो सौ बयासी, धारा दो सौ चौरासी या धारा दो सौ नब्बे। तो यहाँ पे इसका जो सही आंसर है वो होगा ए नंबर, धारा 280 के अंतर्गत वहाँ पर साक्षी के भाव भंगिमा को रिकॉर्ड किया जा सकता है।
उसके बाद हमारा ट्वेल्थ क्वेश्चन है, इस अधिनियम के किस धारा में भारत के राष्ट्रपति या उपराष्ट्र की, उस उपराष्ट्रपति की साक्षी के रूप में परीक्षा करने के लिए कमीशन जारी करने का प्रावधान किया गया है? धारा दो सौ तिरासी, धारा दो सौ चौरासी, धारा दो सौ पचासी या फिर राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति की, राष्ट्रपति की परीक्षा नहीं की जा सकती है। तो यहाँ पे इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर है बी नंबर, धारा दो सौ चौरासी है, उसके तहत उपराष्ट्रपति या राष्ट्रपति की परीक्षा के लिए साक्षी के रूप में कमीशन जारी किया जा सकता है। उसके बाद थर्टीन क्वेश्चन है, अभियुक्त की अनुपस्थिति या फरार अभियुक्त की गैर हाजिरी में साक्षी की परीक्षा की जा सकती है। ये किस धारा में बताया गया है? धारा दो सौ निन्यानवे, दो तीन सौ तीन सौ में, धारा दो सौ नब्बे, धारा दो सौ पचासी। यहाँ पे इसका सही आंसर क्या होगा? ए नंबर, that mean धारा दो सौ निन्यानवे है, वहाँ पर क्या कि यदि अभियुक्त अनुपस्थित अनुपस्थित है या फिर फरार हो गया है तो वहाँ पर उसकी गैर हाजिरी में भी उस साक्षी की परीक्षा की जा सकती है। फोर्टीन क्वेश्चन है, दंड प्रक्रिया संहिता की किस धारा में निःशुल्क में विधिक सहायता का प्रावधान किया गया है? धारा तीन सौ दो, धारा तीन सौ चार, धारा तीन सौ छः या धारा तीन सौ आठ। यहाँ पे इसका सही आंसर होगा बी नंबर, धारा तीन सौ चार में। उसके बाद फिफ्टींथ क्वेश्चन है, सह अपराधी को दंड प्रक्रिया संहिता की धारा तीन सौ छह के अधीन क्षमादान कब दिया जा सकता है? अन्वेषण के दौरान, विचारण के दौरान, जांच के दौरान या इनमें से सभी में। तो यहाँ पे इसका सही आंसर क्या होगा? डी नंबर, इनमें से सभी के दौरान। उसके बाद सिक्सटीन्थ क्वेश्चन है, अधिनियम की किस धारा के तहत एक अभियुक्त व्यक्ति स्वयं सक्षम साक्षी हो सकता है? धारा तीन सौ पंद्रह, धारा तीन सौ सोलह, तीन सौ ग्यारह या धारा तीन सौ चौदह के तहत, ठीक है ना। तो जो अभियुक्त है वो स्वयं साक्षी भी हो सकता है, ठीक है ना, साक्ष्य दे सकता है। तो ये किस धारा में बताया गया है? ये बताया गया है आपका ए नंबर, that means कि धारा तीन सौ पंद्रह में ऐसा बताया गया है कि अभियुक्त स्वयं साक्षी हो सकता है। उसके बाद सेवनटीन क्वेश्चन है, दंड प्रक्रिया संहिता की धारा तीन सौ बीस में विनिर्दिष्ट अपराधों के अतिरिक्त भारतीय दंड संहिता में उल्लिखित अन्य सभी अपराध असमनीय है, समनीय है, न्यायालय की अनुमति से समनीय है या उच्च न्यायालय द्वारा समनीय है, ठीक है ना। समनीय का मतलब क्या है कि समझौता किया जा सकता है या नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर इसका सही आंसर क्या होगा? ए नंबर, असमनीय। That means जो सेक्शन थ्री ट्वेंटी में बताया गया है CrPC के, ठीक है ना। तो जो अपराध वहाँ पे बताया गया है वही उसी में क्या किया जा सकता है, समन किया जा सकता है, समझौता किया जा सकता है। अदरवाइज उसके अलावा जो सेक्शन बताए गए हैं आईपीसी में उसमें समझौता नहीं किया जा सकता, समन नहीं किया जा सकता है।
उसके बाद अगला क्वेश्चन है, इस अधिनियम के अंतर्गत अपराध के समन का प्रभाव होगा उस दांडिक मामले में अभियुक्त की दोष मुक्ति, अभियुक्त का उन्मोचन, आरोप विरचित किए जाने पर भी दोष मुक्ति, आरोपों के विरचित किए जाने पर उन्मोचन। यहाँ पर इसका सही आंसर क्या होगा? ए नंबर, दैट मीन्स अभियुक्त की दोष मुक्ति। यदि अपराध में समन किया जाता है, ठीक है, दो पक्षकार हैं, ठीक है ना, वहाँ पर क्या है कि दोनों समझौता कर लेते हैं तो मामला वहाँ पे वहाँ पे ख़त्म हो जाता है, तो वहाँ पर जो अभियुक्त है उसको दोषमुक्त माना जाएगा। उसके बाद नाइनटीन क्वेश्चन है, निम्न में से किस वाद में अभियोजन साक्षी का अभियोजन मिथ्या साक्ष्य देने के लिए किया गया था? नीतीश कटारा 2007 में, प्रियदर्शनी मट्टू में 2006 में, जेसिका लाल के केस 2007 में, उपरोक्त में से कोई नहीं। यहाँ पे इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर है सी नंबर। उसके बाद ट्वेंटी क्वेश्चन है, धारा तीन सौ सत्तावन का दो दंड प्रक्रिया संहिता के अधीन प्रतिकर की मात्रा निर्धारण कौन करेगा? मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट, जिला मजिस्ट्रेट, सेशन न्यायाधीश, राज्य जिला विधिक सेवा प्राधिकरण। यहाँ पे इसका सही आंसर क्या होगा? डी नंबर, ठीक है ना। तो आई होप आपको ये समझ में आया होगा। यदि आपको समझ में आया तो लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you so much for watching Legalization Sir.